उत्तर प्रदेश में तीसरे चरण के चुनाव से पहले सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। मतदाताओं को रिझाने के लिए प्रदेश के सभी राजनीतिक दलों के स्टार प्रचारक लगातार रैलियों और जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं। इसी कड़ी में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव फर्रुखाबाद में एक जनसभा को उन्होंने संबोधित किया और इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर जमकर हमला बोला। अखिलेश यादव ने कहा कि बहुजन समाज पार्टी बाबा साहेब के रास्ते से भटक गई है। अखिलेश यादव ने कहा कि बहुजन समाज पार्टी के लोग बाबा साहेब के रास्ते से भटक गए हैं। कांग्रेस बसपा की सरकार बननी नहीं है, इनके चक्कर में मत आना। किसी भी अन्य दल का इस बार खाता नहीं खुलेगा। पहले दो चरणों की हवा समाजवादी पार्टी के पक्ष में है। गर्मी निकालने वाले ठंडे पड़ गए हैं, गर्मी निकालने वालों की भाप निकल गई। साइकिल इस बार सबसे आगे चल रही है। उन्होंने जनपद के चारों प्रत्याशियों को ऐतिहासिक मतों से जिताने की अपील की। भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा और कहा कि भारतीय जनता पार्टी सरकार में कानून व्यवस्था चौपट हुई है। भाजपा सरकार में हिरासत के दौरान सबसे ज्यादा मौतें हुई है। पूरे देश में उत्तर प्रदेश ही ऐसा राज्य है जहां का आईपीएस फरार है और अधिकारी माफिया की पीछ बनवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज सबसे ज्यादा असुरक्षित बहन बेटियां यही है। पंचायत चुनाव के दौरान समाजवादी पार्टी प्रत्याशी का कपड़ा फाड़ने का मामला कौन भूलेगा। रोजगार को लेकर बीजेपी पर उन्होंने हमला बोला और कहा कि भारतीय जनता पार्टी के राज में युवाओं के पांच साल इंतजार में कट गए, नौजवानों को कोई रोजगार नहीं मिला। समाजवादी सरकार बनेगी तो टीईटी, बीएड, बीपीएड, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती, शिक्षा मित्र सबको नौकरी देंगे। उन्होंने आगे कहा कि बड़े-बड़े उद्योगपति भारत से बैंकों का पैसा लेकर भाग गए, वे कहाँ के थे? अभी एक और उद्योगपति बैंक का पैसा लेकर भागा है, वो कहाँ का है? समाजवादी पार्टी ने तय किया है कि आउटसोर्स व्यवस्था को खत्म कर देंगे। समाजवादी पार्टी के मुखिया ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की साजिश है कि आरक्षण खत्म कर दो और सब चीजें प्राइवेट कर दो। भारतीय जनता पार्टी की सरकार हवाई अड्डे बेच रही है, ट्रेन बेचने की तैयारी कर रही है, पानी के जहाज बेचे जा रहे हैं, बंदरगाह बेचे जा रहे हैं। जब सब बिक जाएगा तो नौकरी रोजगार कैसे मिलेगा? अखिलेश यादव ने कहा कि डोर टू डोर कैंपेन में भारतीय जनता पार्टी के नेता थुक लगाकर पर्चे बांट रहे थे। अब इनका ये कैंपेन बंद हो गया है क्योंकि लोगों ने इन्हें खाली सिलेंडर दिखा दिए। अगले चरणों में जहां मतदान होने हैं वहां भी भाजपा का सुपड़ा साफ होगा। हर जनपद में जनता का सैलाब समाजवादी पार्टी के पक्ष में उमड़ रहा है। जनता ने समाजवादी सरकार बनाने का मन बना लिया है।